दोस्तों ये है 2022 की न्यू bajaj platina 110 comfortec का सेटिन बीच ब्लू कलर। सबसे पहले कीमत की बात करें तो इसकी ऑन रोड कीमत है तिरासी हज़ार एक सौ उनतालीस रुपये मथुरा यूपी में। ये बाइक प्लेटिना 100 सीसी से दस हज़ार रुपये महंगी है। उसके हिसाब से इस बाइक में आपको क्या क्या features अलग देखने को मिलते हैं, क्या ये आपके लिए वैल्यू फॉर मनी है, जानते हैं इस वीडियो में। अगर आप इस बाइक को फाइनेंस कराते हैं तो कम से कम इसकी कितनी डाउन पेमेंट आएगी, ईएमआई कितनी आएगी, जानते हैं इस वीडियो में। सबसे पहले इस बाइक के फ्रंट लुक की बात करें तो हैंड सेफ्टी के लिए यहाँ पर आपको हैंड गार्ड मिल जाते हैं और इसके वाइजर के ऊपर आपको एक ब्लैक कलर का विंडशील्ड और इसके सेंटर में आपको डे टाइम रनिंग के लिए एलईडी डीआरएल मिल जाती है। हेडलाइट सेक्शन की बात करें तो यहाँ पर आपको 35 वाट का हेलोजन बल्ब मिल जाता है। इसकी जो दोनों लाइटें वो एक साथ ही जलती हैं और इसके जो इंडिकेटर है वो यहाँ पर आपको काफ़ी यूनिक और स्टाइलिश मिलते हैं। वाइजर के दोनों साइड में आपको डुअल टोन कलर के ग्राफिक्स मिल जाते हैं। इसका जो आगे वाला मडगार्ड है वो यहाँ पर आपको मैट फिनिश के साथ दिया गया है, जिसके दोनों साइड में आपको डार्क ब्लू कलर के और व्हाइट कलर के स्टिकर और सस्पेंशन के ऊपर आपको Comfortec की ब्रांडिंग मिल जाती है स्टिकर के साथ। एंटी स्किड ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है, दोनों साइड में आपको रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं। 240 mm डायमीटर की डिस्क मिल जाती है। अस्सी सौ सत्रह के यहाँ पर आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं, जबकि 100 सीसी बाइक में आपको ट्यूब वाले टायर मिलते हैं। इसके सस्पेंशन की बात करें तो इसमें टेलीस्कोपिक हाइड्रोलिक सस्पेंशन दिए गए हैं, जिसमें 135 mm का ट्रेवल मिल जाता है। इस बाइक का जो कलर है वो यहाँ पर आपको काफ़ी यूनिक और स्टाइलिश मिलता है। इसके फ्यूल टैंक के ऊपर आपको प्लेटिना का गोल्डन कलर का स्टिकर और डुअल टोन कलर के यहाँ पर आपको ग्राफिक्स मिल जाते हैं। 11 लीटर की फ्यूल टैंक की कैपेसिटी और यहाँ पर आपको टैंक पैड मिल जाता है। और इस बाइक में आपको सेमी डिजिटल मीटर कंसोल मिल जाता है, जबकि 100 सीसी बाइक में आपको ओनली एनालॉग टाइप का ही मीटर कंसोल मिलता है। यहाँ पर आपको स्पीडोमीटर, यहाँ पर आपको टर्न इंडिकेटर, गियर की न्यूट्रल लाइट, हेडलाइट की वार्निंग, इंजन माल फंक्शन और यहाँ पर आपको डिजिटल मीटर मिलता है, जिसमें gear shift indicator, digital clock मिल जाती है, ओडोमीटर मिल जाता है, ट्रिप मीटर मिल जाता है। इसके साथ ही लो बैटरी की वार्निंग और सर्विस ड्यू रिमाइंडर की वार्निंग यहाँ पर आपको देखने को मिलती है। यहाँ पर आपको क्लच का लीवर और इसके साथ ही यहाँ पर आपको काफ़ी यूनिक और स्टाइलिश टाइप के यहाँ पर आपको साइड व्यू मिरर मिलते हैं, जो आपको प्लेटिना हंड्रेड सीसी से काफ़ी यूनिक और स्टाइलिश मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको passing switch, low beam, high beam indicator और हॉर्न का स्विच दिया गया। इसके दूसरी साइड में आपको एक हेडलाइट का स्विच और नीचे आपको सेल्फ स्टार्ट का स्विच देखने को मिलता है। इस बाइक के सीट कंफर्ट की बात करें तो राइडर और पिलियन के लिए यहाँ पर आपको काफ़ी कंफर्टेबल सीट मिल जाती है। जैसा कि इसकी जो प्राइस रेंज भी ज़्यादा है तो उसके हिसाब से इस बाइक में आपको काफ़ी अच्छी क्वालिटी की सीट मिलती है। सीट काउल के ऊपर आपको 110 Comfortec का स्टिकर मिल जाता है डुअल टोन कलर के ग्राफिक्स के साथ और इसके साइड बॉडी पैनल के ऊपर भी आपको डुअल टोन कलर के ग्राफिक्स मिल जाते हैं। इंजन के ऊपर आपको D T S I twin spark की बैजिंग मिलती है। यहाँ पर आपको इंजन ऑयल फिल्टर और यहाँ से आप इंजन ऑयल की क्वालिटी को चेक कर सकते हैं। और इसमें 200 सौ mm की काफ़ी हैवी ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है और यहाँ पर कॉम्बी ब्रेकिंग का सेटअप दिया गया। अगर आप इसमें आगे वाली ब्रेक को दबाते हैं तो इसकी पीछे वाली ब्रेक भी कुछ परसेंट काम करती है।
सबसे अच्छी बात कि इस बाइक में आपको ई कार्बोरेटर वाली टेक्नोलॉजी मिल जाती है, जो कि मेंटेनेंस के हिसाब से काफ़ी अच्छी मानी जाती है। इंजन और पावर की बात करें तो 115.45 सीसी का air cooled four stroke single cylinder DTSI twin spark engine दिया है, जो देता है 8.6 पीएस की पावर 7000 आरपीएम पर और 9.81 एनएम का टॉर्क पैदा करता है 5000 आरपीएम पर। इस बाइक में आपको 5 स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स मिल जाता है। इसके एग्जॉस्ट के ऊपर जो प्लेट है वो आपको 100 सीसी बाइक जैसी यहाँ पर आपको देखने को मिलती है। इसके रियर में आपको एसओएस विद नाइट्रोक्स टाइप के सस्पेंशन दिए गए हैं, जो कि एडजस्टेबल हैं, जबकि 100 सीसी वाली बाइक में आपको नॉन एडजस्टेबल टाइप के सस्पेंशन मिलते हैं। इसके रियर में भी आपको अस्सी सौ सत्रह के ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं, सत्रह इंच के ब्लैक कलर के एलॉय व्हील, एक सौ तीस एम एम की रियर में आपको ड्रम ब्रेक मिल जाती है। अब इसके रियर सेक्शन की बात करें तो इसका जो रियर सेक्शन है वो भी यहाँ पर आपको थोड़ा सा डिफरेंस देखने को मिल जाता है। 807 एम एम इस बाइक में आपको सीट हाइट मिल जाती है राइडर के लिए और इसकी जो टेल लाइट है वो यहाँ पर आपको हेलोजन की मिलती है। इसके दोनों साइड में आपको हेलोजन टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं, जो कि 100 सीसी वाली बाइक से काफ़ी यूनिक और स्टाइलिश यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं। इसकी रोड प्रेजेंस की बात करें तो इस बाइक में आपको 100 सीसी वाली बाइक से काफ़ी अच्छी यहाँ पर आपको रोड प्रेजेंस मिल जाती है। इस बाइक का जो कर्व वेट है वो यहाँ पर आपको 122 केजी का मिलता है, जो कि 100 सीसी वाली बाइक से काफ़ी ज़्यादा है और बिल्ड क्वालिटी भी यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। 110 Comfortec का स्टिकर कंपनी फिटेड यहाँ पर आपको एक ब्लैक कलर का साड़ी गार्ड मिल जाता है, जिसके नीचे आपको रबड़ की ग्रिपिंग मिल जाती है। इसके चेन सेट कवर की बात करें तो यहाँ पर आपको फुली फाइबर बॉडी का चेन सेट कवर मिल जाता है, जो कि बिल्ड क्वालिटी के हिसाब से काफ़ी अच्छा दिया गया है। इसके साइड बॉडी पैनल पे भी आपको काफ़ी अच्छे ग्राफिक्स मिल जाते हैं और सबसे अच्छी बात कि यहाँ पर आपको पेट्रोल टी का ऑप्शन मिल जाता है। आप इसको मैन में और रिजर्व करके भी आसानी से इस बाइक को मैनेज करके चला सकते हैं कम पेट्रोल पर भी। इसके एग्जॉस्ट के अपर साइड में आपको एक ऑक्सीजन सेंसर मिल जाता है और यहाँ पर आपको मिलता है इसका बड़ा सा कैटलिटिक कन्वर्टर। इसके इंजन के दूसरी साइड में आपको Bajaj की ब्रांडिंग और इस बाइक में आपको फाइव गियर का मैनुअल सेटअप मिल जाता है। जैसा कि आपको 100 सीसी वाली बाइक में आपको सिर्फ चार गियर का ही मैनुअल सेटअप मिलता है। इसमें आपको साइड स्टैंड और मैन स्टैंड मिल जाते हैं। तो अब बात करें इसके प्राइस और फाइनेंस के बारे में तो platina 100 Comfortec disc variant की ऑन रोड कीमत है एसेसरीज के साथ तिरासी हज़ार एक सौ उनतालीस रुपये और इसके लिए आपको पंद्रह हज़ार एक सौ उनसठ रुपये की डाउन पेमेंट देनी पड़ेगी। जो लोन अमाउंट है वो आपका तिहत्तर हज़ार का रहेगा। अगर आप इसको बारह महीने के लिए फाइनेंस कराते हैं तो छः हज़ार आठ सौ एक रुपये की ई एम आई आएगी। अठारह महीने की जो ई एम आई है वो चार हज़ार आठ सौ चालीस की आएगी। अगर आप इसको दो साल के लिए फाइनेंस कराते हैं तो तीन हज़ार आठ सौ उनहत्तर की ई एम आई आएगी। तीन साल की जो ई एम आई है वो दो हज़ार नौ सौ सोलह की आएगी। ये On Road Price और फाइनेंस की जानकारी मैंने आपको बताई है UPADHYAY Bajaj showroom N H two highway Nawada Mathura की। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर करें और Dev mtr चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you दोस्तों।